Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सोनी स्टोरी पर इस से पहले कि मैं स्टोरी को स्टार्ट करूँ सबसे मेरी गुजारिश है कि जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है या जिन्होंने नहीं किया है प्लीज पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन पर प्रेस करने के बाद ओल को प्रेस जरूर कीजिए ताकि जब भी मैं अपनी नई वीडियो डालू तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए ये बिल्कुल फ्री है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कीजिए तो कहानी शुरू करते हैं मा तो मा होती है अजे बहुत परेशान था उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस परिस्थितिव से कैसे निप्टे वो अपनी मा को बहुत चाहता था किन्तु उसकी पत्नी और बच्चे उसकी मा से बहुत दूर भागते थे क्योंकि उसकी मा की एक आँख नहीं थी साथ ही उसकी कमर भी जुकी हुई थी वैसे वह अपना काम सब खुद कर लेती है किन्तु फिर भी वो उसकी पतनी और बच्चों के लिए हमेशा खटकती है दादी आप उपर के कमरे में जाओ, मेरे दोस्त आ रही है अजेने के बेटे अखिल ने बड़े बेरुखी से कहा बेटा मैं तो यहां बहुत दूर बैठी हूँ अजे की मा ने बहुत प्यार से कहा नहीं, आप उनके सामने मत रहो, वो मुझे चिडाते हैं अखिल ने जोर से डाटती हुए कहा क्या हुआ अखिल, क्यों चिला रहे हो अजे की पतनी कामनी ने किचन से ही आवाज लगाई देखो न मा, ये दादी यहीं ड्राइंग रूम में बैठी है और मिरे दोस्त आ रही है अखिल ने शिकायत भरे लहजे में कहा मा जी, आप उपर चली जाओ, क्यों हम लोगों को लजवाती हो कामनी ने बेटे का पक्ष लेते हुए कहा बेचारी सरस्वती चुप चाप उठकर जीने के सहारे उपर जाने लगी कमर जुकी होने के कारण उन्हें उपर चड़ने में बहुत परिशानी हो रही थी किन्तु वो पूरी ताकत से उपर के एक अकेले कोने वाले कमरे में जाकर बैठ गई अजय बाज्यू के कमरे से सब सुन रहा था उसे कश्ट हो रहा था कि उसकी मा को अपमानित होना पड़ रहा है किन्तु वो ऐसाहाई था अगर वो कुछ कहता है तो पतनी और बच्चे उसका विरोध करने लगते हैं दूसरे उनके तर्क भी सही लगते हैं चूंकि वो एक प्रशासनिक अधिकारी था उसका समाजिक स्तर बहुत उंचा था उसकी ससुराल भी एक उच घराने में थी इसलिए वे चुप चाप इस तरह हर दिन अपनी मा को अपमानित होते देखता रहता था रात को अजय की पतनी ने कहा देखो जी अब कुछ करो कल कलेक्टर सहाब की पतनी आई थी मा जी अपनी देशी धुनधारा में उनसे मिली मुझे बहुत शरम आ रही थी बताते हुए कि ये मिरी सास है मैंने तो कह दिया कि दूर की रिस्दार है इलाज कराने आई है अजय को रोना आ गया किन्तु फिर भी वह चुप रहा उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे अपने बेटे की मनस्थिती को सरस्वती अच्छी तरह से जानती थी और बेटे को कोई कष्ट ना हो इसलिए वो हर वात को चुप चाप सहे लेती थी देखी गई एक दिन उसने अपने बेटे से कहा अजय बहुत दिन हो गए हैं मैं अपने गाउं जाना चाहते हूं मुझे वहाँ पहुचा दो मेरा यहां मन नहीं लग रहा किन्तु माँ वहाँ तो कोई नहीं है तुम्हारी देख बाल कोन करेगा अजय ने आश्चरे से पूछा अरे सब गाउं वाले तो हैं और वो तुम्हारे मामा जी तो उसी गाउं में रहते हैं और फिर हम सारी वेवर्स्थाएं कर आएंगे ना कामनी ने कहा कामनी को तो जैसे मन की मुराद मिल गई हो हाँ बेटा बहुत सही कह रही है सरस्वती ने लंबी सांस लेते हुए कहा अजय जानता था कि गाउं में मां की देखबाल करने वाला कोई नहीं है लेकिन अपनी पत्नी की जित के कारण वह अपनी मां को गाउं छोड़ने पर विवश हो गया मा को गाउं छोड़कर आते वक्त उसे रोना आ रहा था और अपनी बेबसी पर गुस्सा भी आ रहा था किन्तु परिवार, पत्नी और समाज ने उसके इन मनो भावों को दबा दिया और वो सुकून सा महसूस करने लगा कुछ दिनों के बाद उसके चाचा जो अमेरिका में रहते थे आने वाले थे जब अजय बहुत छोटा था उसके पिता जीवित थे तब वो भारत आये थे और उसके बाद वो अब भारत आने वाले थे पूरा परिवार और आस पडोस बहुत उस्साही था अमेरिका से अजे के डोक्टर चाचा रहे थे डोक्टर रमेश ने जैसे ही घर में कदम रखा सब ने मिलकर बहुत उच्सा से उनका स्वागत किया क्यों अजे भाबी नहीं दिख रही कहा है डोक्टर रमेश ने उस सुकता पुर्व कुछा जी वो गाउं में रहती हैं यहां उनका मन नहीं लगा कामनी ने सपाट लहजे में उत्तर दिया डोक्टर रमेश ने अजे की और देखा तो अजे ने अपनी आखे जुका ले डोक्टर रमेश सब समझ गए बोले कल हम भावी से मिलने गाउं चलेंगे सब लोग दूसरे दिन सभी लोग गाउं के घर में पहुँचे देखा कि सरस्वती को बहुत तेज बुखार है और वो पलंग पर एस सहाई पड़ी है डोक्टर रमेश दोड़ कर सरस्वती के पास गए उनके पैर छुकर रोने लगे सरस्वती की ये हालत उनकी कलपना से भी परे थी वहा बेटा अजे तुने तो ना मुझागर कर दिया अपनी मा की ये हालत देखकर तुझे तो शरम भी नहीं आ रही होगी डोक्टर रमेश ने अजे को लगबग डाटती हुई कहा नहीं देवर जी अजे का कोई दोश नहीं है मैं खुद गाउं आई थी सरस्वती ने अपने बेटे का बचाव किया मुझे सब पता चल गया भावी आप चुप रहो क्यों बहू तुम्हें अपनी सास की कुरूपता पसंद नहीं है समाज में तुम्हें नीचा देखना पड़ता है है ना डोक्टर रमेश ने कामनी की और व्यंगे से देखा कामनी निरुत्तर होकर आजे को देखने लगी आज तुम जिस समाजिक स्तर पर हो वो इनी के संगर्षों की देन है और बेटा अजे तुम्हें शायद मालूम नहों कि बच्पन में जब तुम एक साल के थे तब छट से नीचे गिरने के कारण तुम्हारी एक आँख फूट गई थी और तुम्हारी रीड की हड़ी में भी समश्या थी तब तुम्हारी इस कुरूप मा नहीं अपनी एक आँख और अपना बोन मेरो दे कर इतना सुन्दर स्वरूप तुम्हें दिया था कामनी बेटा इतने सालों तक संखर्ष करके बेटे को परशाषनिक अधिकारी बनाने वाली इस संखर्ष शील ओरत की तुम्हें इश्वर कभी माफ नहीं करेगा डॉक्टर रमेश की आँखों से अश्रु जलधारा वेह रही थी अब भावी आप मेरे साथ अमेरिका जाएंगी यहां इन स्वार्थी लोगों के बीच नहीं रहेंगी डॉक्टर रमेश ने सरस्वती से कहा अजय को तो काटो तो खोन नहीं था डॉक्टर अजय जो उसके चाचा थे उन्होंने जो आज राज बताया उसके बाद तो अजय को यही लग रहा था कि उससे ज़्यादा पापी इनसान इस दुनिया में कोई और है ही नहीं वेह दोड़ता गया और मा के कदमों से लिपट गया मा मेरा अप्राद अक्षम में है मैं जान बूज कर चुपी साधे रहा आप आप मान करवाता रहा अब सिर्फ आप ही उस घर में मेरे साथ रहेंगी और कोई नहीं अजय ने गुसे से भरी आँखों से अपनी पत्नी और बच्चों को देखा कामनी को भी बहुत पस्चाताप हो रहा था किन्तो उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो सरस्वती से आँख मिलाई सरस्वती ने कामनी की मनस्तिती को समझ कर उसको पुछकारते हुए अपने पास बुलाया और अजय को डाटते हुए कहा खबरदार जो मेरी बहु को मुझसे अलग करने की कोशिश की दो तुझे ही घर से बाहर निकाल दूँगी कामनी और बच्चों ने सरस्वती के पैर पढ़ते हुए अपने वैवार पर माफी मांगी और मा के हरदे ने सब को माफ कर दिया क्योंकि मा का हरदे तो बहुत विशाल होता है उमीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरी ये कहानी पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजीगा कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा अपने विचार और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजीगा अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद